नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, भारत ने तबाही मचाने वाली मिसाइलों को टेस्ट किया है और ये मैं नहीं बल्कि भारतीय सेना खुद कह रही है। और भारत की तरफ से एक नहीं बल्कि दो दो मिसाइलें एक साथ दागी गई हैं और ये दोनों मिसाइलों ने एलसीयू नामक एक जहाज को पलक झपकते ही धुआं धुआं कर दिया है। और ये हमला इतना ज्यादा भयानक था कि खुद भारतीय नेवी ने इस हमले को बयां करने के लिए डिवेस्टेटिंग इम्पैक्ट शब्द का इस्तेमाल किया है, यानी कि भारत की मिसाइल ने तबाही मचा कर रख दिया है। और जिन दो मिसाइलों को भारत ने टेस्ट किया है वो मिसाइल विनाशकारी प्रभाव वाली हैं। और ये मिसाइल कौन सी हैं और इस मिसाइल की मारक क्षमता क्या है, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले वीडियो में जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, जो दो मिसाइलें दागी गई हैं उनमें सबसे पहली मिसाइल थी उरान एंटीशिप मिसाइल। और आपको बता दूं, इस मिसाइल को डीआरडीओ ने टेस्ट नहीं किया है बल्कि इसका टेस्ट किया है अंडमान एंड निकोबार कमान ने। और इसी कमांड के अंदर भारत की ट्राई सर्विसेज आती हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि uran missile तो नई मिसाइल है, तो आपको बता दूं uran missile भारतीय मिसाइल नहीं है, यह uran missile एक रशियन मिसाइल है। और इस uran missile की सबसे बड़ी खासियत है कि ये मिसाइल अकेले ही दुश्मन के बड़े से बड़े नौसैनिक जहाज को पानी के अंदर दफन करने की क्षमता रखती है। और कल इसी क्षमता का टेस्ट अंडमान एंड निकोबार कमान ने किया है। और इसी uran missile के साथ भारत ने ब्रह्मोस एंटी शिप मिसाइल का भी टेस्ट किया है। और इस टेस्ट का सीधा मतलब था कि जो दुश्मन की नौसेनाएं हैं, जो हिंद महासागर पर अपनी निगाहें टिकाए हैं, उनके खिलाफ भारतीय नौसेना की तैयारियों को परखना है और युद्ध के समय भारत किस तरह से दुश्मन नेवी को बर्बाद करेगा उसका भी टेस्ट करना था। देखिए, पहले भी ऐसे टेस्ट होते रहे हैं, लेकिन पहले भारतीय नेवी इन टेस्ट को ज्यादा गंभीरता से नहीं लेती थी और ऐसी ही मिसाइलों को लॉन्च करके टेस्ट कर लिया जाता था। लेकिन इस बार का टेस्ट भारतीय नौसेना ने बहुत ही गंभीरता से लेते हुए किया है और नौसेना की रिटायर हो चुकी L C you thirty eight नाम की शिप को इन मिसाइलों के टारगेट के रूप में रखा गया था और मिसाइलों का टारगेट था कि इस L C you thirty eight नौसैनिक जहाज को तबाह करना। अब आप लोग कहेंगे कि भारत को असली शिप उड़ाने की क्या जरूरत थी, भारत एक डमी जहाज पर भी तो मिसाइल टेस्ट कर सकता था। तो आपको बता दूं कि नौसेना चाहती थी कि भारत की जो तैयारियां हैं वो सिर्फ कागजों पर ही ना रहे और जो असल में ग्राउंड रियलिटी है उसका भी पता चले, जैसे कि हमारी मिसाइलों की लिमिटेशन क्या है और हम हिंद महासागर में कहां तक हमला कर सकते हैं और कितनी ज्यादा सटीकता से हमारी मिसाइलें जहाज को तबाह करती हैं। इन्हीं सब चीजों को ध्यान में रखते हुए भारतीय नौसेना ने इस परीक्षण को अंजाम दिया है और इन दोनों मिसाइलों को पूरी रेंज और फुल पावर के साथ टेस्ट किया गया है। और मिसाइलों को टेस्ट करना इसलिए जरूरी रहता है क्योंकि इन मिसाइलों का अगर वारहेड बढ़ता है तो इनकी रेंज और एक्यूरेसी भी कम होती जाती है और इससे हमला करने की क्षमता में कमी आती है और अपने टारगेट को मिस भी कर सकती हैं ये मिसाइलें। और इसीलिए भारत ने अपने इस परीक्षण में एक्यूरेसी को भी जांच लिया है। और यह भी जांचना था कि हमारी मिसाइलें मैक्सिमम वारहेड के साथ मैक्सिमम रेंज पर दुश्मन के जहाजों को तबाह कर पाएंगी या फिर नहीं। और आप सभी लोगों को ये जानकर खुशी होगी कि इस टेस्ट में दोनों ही मिसाइलों ने 100% की एक्यूरेसी के साथ जितने भी पैरामीटर रखे गए थे उन सबको अचीव करके उस शिप को विनाशकारी प्रभाव के साथ तबाह कर दिया है। और कहा यह भी जा रहा है कि भारत यही नहीं रुकेगा, भारत आने वाले समय में और भी दूसरी विनाशकारी मिसाइलों का टेस्ट करेगा, जिससे कहीं न कहीं भारत चीन को इनडायरेक्टली अपनी शक्ति के दर्शन भी कराता रहेगा। अब आप लोगों का क्या कहना है भारत के इन विनाशकारी मिसाइलों के टेस्ट पर, कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हर रोज ऐसी ही वीडियोस आपको मिलती रहें। धन्यवाद।